Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है कि आपके पर्सन पर आपका first impression किस तरीके का रहने वाला है, वो आपको पहली बारी देखकर क्या सोचेंगे, उनको कैसे पता चलेगा कि आपका ये नेचर है। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने ये इमेज चूज की है या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन पर आपका first impression किस तरीके का रहने वाला है। तो पहला कार्ड आ रहा है मैजिशियन, नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट है three of pentacles, page of cups और नेक्स्ट हमारे पास एस ऑफ वॉन्ड्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। Positive शुरुआत है। नेक्स्ट आ रहा है इंटीग्रेशन, कॉम्प्रोमाइज, टोटलिटी, हार्मनी और लास्ट हमारे पास है राइपनेस। तो यहाँ पर जो है ओवरऑल एनर्जी बहुत ही ज़्यादा Positive है, यहाँ पे कुछ भी ऐसा नेगेटिव नहीं है जिसकी वजह से आपका impression उन पर कोई नेगेटिव पड़े। तो यहाँ पर पहला ही जो कार्ड आया है वो मैजिशियन का कार्ड आया है। मैजिशियन जो है इस तरीके का कार्ड है कि आपके पास वो सारी कैपेबिलिटी है, सारी क्षमता है कि आप जो भी अपनी ज़िंदगी में अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो कैरियर से रिलेटेड हो, चाहे वो love से रिलेटेड हो, वेल्थ से रिलेटेड हो, इवन हेल्थ से भी रिलेटेड हो। मान लीजिए आप अपना वेट लूज करना चाहते हैं या अपना वेट गेन करना चाहते हैं, तो आपके पास एक स्ट्रैटेजी होगी प्रॉपरली कि आपको किस तरीके से जो है 20 किलो कम करना है या 20 किलो बढ़ाना है, जो भी आप जिस भी एग्जाम्पल से आप समझना चाहें। तो इस तरीके की एनर्जी होगी आपकी, आपका माइंडसेट बहुत ज़्यादा क्लियर है, आपके पास एक प्रॉपर प्लानिंग है, लाइफ की प्लानिंग है कि ये ये मुझे इस समय करना है, इस तरीके से करना है और कैसे इसको आगे बढ़ाना है। तो इस तरीके की एनर्जी आपकी जो है आपके पर्सन को दिखेगी और वो जो है आपसे मिसमराइज्ड होंगे। आपको जो है आपके पास एक कैपेबिलिटी होगी या एबिलिटी है कि आपको बातचीत करने का तरीका मालूम है, लोगों को कैसे इवन मैनिपुलेट भी करना है अपने फायदे के लिए, तो वो जो है आप कर पाते होंगे। हालांकि इसको नेगेटिव चीज़ में नहीं लेना है। कई बारी जो है इंसान अगर सच नहीं बोल रहा है, वो झूठ बोलता है, लेकिन अगर उसमें किसी का फायदा है तो वो जो है नुकसानदेह नहीं होता है। तो उसी तरीके से जो है आप इस तरीके के पर्सन होंगे। मान लीजिए किसी बच्चे को मनाना है किसी ऐसी चीज़ को आ, खाने के लिए, मान लीजिए बच्चों को करेले नहीं पसंद होते हैं, ठीक है, लगभग सभी लोगों को नहीं पसंद होते हैं, तो करेले जो है उसे खिलाना है, तो वो उस तरीके के टैक्टिक्स को जानते हैं कि इसके साथ जो है मैं चॉकलेट जो है लगा के दूंगा या दूंगी, या उस तरीके से आपको करे कि वो कन्विंस हो जाए और वो उस चीज़ को खा ले, या दवाई जब खिलानी है तो इस तरीके की जो आ, कह सकते हैं कि आपके पास कैपेबिलिटी है, आपके पास वो क्षमता है, दिमागी क्षमता है, जिसकी वजह से आप सब कुछ वो करवा सकते हैं जो और लोग एवरेज लोग नहीं करवा पाते हैं। नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है। फाइव ऑफ वॉन्ड्स जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आप बहुत ज़्यादा कंपटीशन वाले एरिया में रहते होंगे, मतलब जो सर्विस है या जॉब है आपकी, या वर्किंग प्लेस है, या फिर आप कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ भी रहे हैं तो भी मान लीजिए आप टॉपर हैं तो आपसे कंपटीशन बहुत सारे लोग करना चाहते होंगे, या फिर आप प्ले में बहुत अच्छे हैं या लुक्स में बहुत अच्छे हैं, या फिर लैब एक्सपेरिमेंट्स में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इनोवेशन में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो लोग कहीं ना कहीं जेलस फील करते होंगे आपसे। और ये साफ दिखता है कि आप एक कंपटीशन वाले मोड में रहते हैं। ज़्यादातर टाइम जो है आपका थोड़ा सा रेस्टलेसनेस में होता होगा कि अगर आपसे कोई बातचीत करे तो आप अपने प्रिंसिपल्स पे टिके रहना पसंद करते होंगे, लेकिन उसके बावजूद जो है आप कंपटीशन में रहते होंगे कि मतलब मुझे नंबर वन आना है। तो कुछ इस तरीके की जो है आपका नेचर होगा जिसका impression वो समझ पाएंगे। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है। थ्री ऑफ पेंटिकल्स जो है कोलैबोरेशन को, टीम वर्क को, लीडरशिप क्वालिटी को, एफर्ट्स को डालने को दिखाता है। जैसे मान लीजिए आप किसी एनुअल फेस्ट में, आपका यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है, या अगर वर्किंग प्लेस पे भी है, तो कोई अगर इवेंट हो रहा है तो उसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे, अच्छी तरीके से पार्टिसिपेट करेंगे। आपके पास बहुत सारी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी जिसकी वजह से लोग आपको पूछेंगे। मान लीजिए आपको चीफ गेस्ट को इनवाइट करना है ठीक से, और और बच्चों को जो है इस तरीके से कोलैबोरेट करके उन्हें तैयार करवाना है, या और भी बहुत सारे काम, तो आप मल्टीटास्कर होंगे, एक ही समय पर बहुत सारे काम अच्छी तरीके से कर लेते होंगे। प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा अच्छी है और आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन होंगे, जिसकी वजह से आपके पर्सन आपको एडमायर करेंगे और इस तरीके का impression उन पर पड़ेगा। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ कप्स आ रहा है। तो पेज ऑफ कप्स की इस तरीके की एनर्जी है कि आप थोड़े से फ्लर्टेशियस हो सकते हैं, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो। अगर आप मेल हैं तो थोड़े से हेल्दी फ्लर्टिंग में आप बिलीव करते होंगे। बहुत सारी लड़कियों से, इवन लड़कों से भी जो है उनको छेड़खानी करना एक टीजिंग मूवमेंट में, एक नॉटी मूवमेंट में, एक हेल्दी नॉटी मूवमेंट में आप ये सब करना पसंद करते होंगे। आपको अपने आप में इनोवेशन रखना, आपकी जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा हाई होगी कि आप एक पार्टी की जान तरीके से होते होंगे कि अगर आप पार्टी में आए हैं तो लोग जो है आपको ढूंढते होंगे कि अरे वो ये पर्सन आया है तो इससे जो है हमारी पार्टी का आ, कह सकते हैं कि रौनक बढ़ गई है। कुछ इस तरीके की आपकी पर्सनालिटी होगी, आपकी एनर्जी होगी जिसको आपके पर्सन पहचानेंगे। आपके अंदर केयर भी है, love भी है और एक तरीके से जेंटलनेस भी है, लेकिन वो सभी के लिए नहीं है, कुछ ही लोगों के लिए है जिसकी तरफ आप अट्रैक्ट होते हो या जिसको अपना मानते हो। तो जिसकी तरफ भी आपको ऐसा लगता होगा कि ये मेरा फैमिली मेंबर है, चाहे वो ब्लड रिलेशन हो चाहे वो ब्लड रिलेशन ना भी हो, लेकिन आपका नेचर इस तरीके का होगा कि आप उसके लिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होंगे। जैसे मान लीजिए आपके कोई छोटा बचपन का दोस्त है या कोई क्लोज फ्रेंड रही है, तो आप उसकी तरफ हमेशा ही जो है केयरिंग और लविंग जेंटल वे में बिहेव करेंगे या करेंगी। तो उस तरीके का impression आपके पर्सन पर पड़ेगा कि आप एक गुड पर्सन है, अंदर से भी सोल की भी जो है आपकी वो बहुत ज़्यादा गुड है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स आया, तो एस ऑफ वॉन्ड्स जो है एक्शन ओरिएंटेशन को दिखाता है, न्यू बिगनिंग को दिखाता है, जो कि फाइव ऑफ वॉन्ड्स को काफ़ी हद तक आ, सही बता रहा है इस reading में कि आप अगर मान लीजिए कोई कंपटीशन में या कोई पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उसको जी जान से करना चाहेंगे, उसमें ऐसा नहीं है कि आधे मन से आपने काम किया, आप उसमें परफेक्शन से काम करना चाहेंगे, अपना हंड्रेड क्या टू हंड्रेड परसेंट देना चाहेंगे। तो इस तरीके की आपकी एनर्जी है, चाहे बीच में ऑब्स्टिकल्स आए, चाहे कोई और प्रॉब्लम भी आए, लेकिन आप उसको रिजॉल्व करके उसके ऊपर जो है काम करना चाहेंगे और उस रिजल्ट की खुशी जो है वो आपके चेहरे पर हमेशा दिखेगी। नेक्स्ट आ रहा है इंटीग्रेशन आ रहा है। इंटीग्रेशन जो है यहाँ पर टेम्परेंस को भी दिखाता है। दो चीजों का बैलेंस है, यिन यांग वाली एनर्जी है कि अगर आपके पास वो पॉजिटिवनेस है तो आपके पास एक डार्क शेडो साइड भी है। म-, मतलब ये है कि अगर आप ऑप्टिमिस्टिक पर्सन है बहुत ज़्यादा, ठीक है, लेकिन आपको अगर लगता है कि सामने वाली सिचुएशन नेगेटिव है या यहाँ पर जो है ऑप्टिमिज्म काम नहीं आएगा, तो आप अपना पैर भी पीछे हटा सकते हैं। तो इस तरीके के स्ट्रैटेजिक पर्सन हैं आप। जैसे कि आ, चाणक्य ने जो है कुछ चीजें जैसे मूल मंत्र बताए थे कि अगर आपका सामने वाला दुश्मन जो है, मान लीजिए सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे कह रही हूँ कि अगर आपका सामने वाला दुश्मन जो है वो आपसे ज्यादा हुनरमंद है और आपने अभी अपनी अपनी जो प्रिपरेशन है वो अच्छी तरीके से नहीं की है, तो आप पहले पीछे पैर हटा लीजिए, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए और उसके बाद जो है उससे लड़ने की कोशिश कीजिए। तो वो समझदारी है आप में। वही चीज़ है कि आपको प्रॉपर बैलेंस पता है, sagittarius एनर्जी आ रही है कि किस समय किस स्ट्रैटेजी के साथ कैसे आगे बढ़ना है, और आप बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजिस्ट पर्सन होंगे, बहुत ज़्यादा प्लानिंग करते होंगे। कई बारी जो है लोगों को ऐसा लगता है कि हम इसके बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन आपको मालूम है कि आप क्या कर रहे हैं, किस स्टेप से आगे बढ़ रहे हैं, और इस तरीके का impression आपके पर्सन पर पड़ेगा कि वो समझ जाएंगे कि आप दिमाग से बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, स्मार्ट पर्सन हैं।
हार्ड वर्किंग तो है ही, लेकिन एक स्मार्ट पर्सन भी है। नेक्स्ट आ रहा है कॉम्प्रोमाइज। जो कॉम्प्रोमाइज है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आप किसी के लिए भी, कोई भी दुनिया में हो तो उसके लिए अपने प्रिंसिपल से कॉम्प्रोमाइज नहीं करते होंगे। आपने कुछ अपने लाइफ के एक बेसिक रूल्स होंगे या कोई सिद्धांत हो सकते हैं, प्रिंसिपल्स हैं, तो उसको आप कभी भी कट ऑफ नहीं करते होंगे या फिर ओवरकम नहीं करना पसंद करते होंगे। मान लीजिए आप एक इंटीग्रिटी वाले पर्सन हैं, ठीक है, तो वो जो है ऐसा नहीं है कि अगर उसके जो है आ, किसी ने थोड़ा सा पैसा दे दिया या लालच दे दिया और वो जो है अपने सिद्धांतों से दूर हो जाएगा। आप इस तरीके के पर्सन नहीं है और आपके पर्सन को जो है ये चीज़ बहुत ज़्यादा एडमायर वो करेंगे और इसकी वजह से भी जो है आपके आसपास के लोग जो गलत कामों में इंडल्ज होते हैं तो वो जो है आपसे थोड़ी सी जेलसी कर सकते हैं कि मैं ये काम कर रहा हूँ, मैंने जो है एक तरीके से करप्शन में काम जो है लिया है, लेकिन ये करप्ट क्यों नहीं हो रहा है। तो जैसे कि होता नहीं है कि पूरी टीम अगर मान लीजिए करप्ट हो गई है तो वो एक ईमानदार आदमी से जेलस होते हैं या उनको डर लगता है कि कहीं ये हमारी पोल ना खोल दे। तो इस तरीके के आपके पर्सन हैं और इस तरीके का impression आपके पर्सन पे पड़ेगा कि आप ओवरऑल एनर्जी में जो है अपनी इंटीग्रिटी में काम करते हैं, आपका कोई साथ देता है या नहीं देता है उसके बावजूद आप हमेशा जो है सही रास्ते पर ही चलना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है टोटलिटी, फाइव नंबर आया है, चेंजेस को दिखाता है। आप पे लोग ट्रस्ट करते हैं, रिलायबिलिटी रखते हैं, अपनी ऐसे सीक्रेट भी बता देते होंगे जो कि वो नहीं बताना चाहते हैं या उन्होंने कभी नहीं बताए होंगे। और इस चीज़ को आपके पर्सन भी जो है first impression में देख पाएंगे कि आप एक ट्रस्टवर्दी पर्सन हैं, विश्वसनीय पर्सन हैं। अगर वो आपको कुछ ऐसी चीज़ बता देते हैं जिसके ऊपर गॉसिप हो सकती है, लेकिन आप जो है उस चीज़ को अवॉइड करेंगे, आप गॉसिप में इंडल्ज नहीं होने वाले पर्सन होंगे और इस चीज़ को आपके पर्सन बहुत ज़्यादा एडमायर करेंगे और इस तरीके का impression उन पर पड़ेगा। नेक्स्ट आ रहा है हार्मनी। हार्मनी जो है एक पीसफुलनेस को दिखाता है कि आपका मन और दिमाग जो है वो शांत है, काम है, पीसफुलनेस है। ज़्यादातर लोग जो है वो मेजॉरिटी ऑफ पीपल इस तरीके के होते हैं कि अगर किसी के पास मान लीजिए कोई मटीरियलिस्टिक चीज़ आ गई है, गाड़ी आ गई, किसी ने घर ले लिया या किसी की बीवी बहुत ज़्यादा सुंदर है, तो वो अपने आप से हमेशा कंपेयर करता रहेगा कि मेरे पास ये चीज़ नहीं है, ये हो गया, फलाना हो गया, ढिमाका हो गया, ठीक है। लेकिन आपके पर्सन, मतलब आप जो है, आपके पर्सन जो है वो इस चीज़ को रिकॉग्नाइज कर पाएंगे, पहचान पाएंगे कि आप अपने आप में संतुष्ट हैं, आपके जो फीचर्स हैं आपको पसंद है, आपके पास जितना पैसा है आपको पसंद है, आप मेहनत करने वाले पर्सन हैं लेकिन किसी और का पैसा देखकर जलने वाले पर्सन नहीं है। इस तरीके की एनर्जी आपकी मुझे यहाँ पर आ रही है। तो वो जो पीसफुलनेस है, मन में शांति है, इनर पीस है, जो कि कोई भी व्यक्ति इस दुनिया में आपसे छीन नहीं सकता। इस चीज़ को वो एडमायर करते हैं और first impression में आपका ये चीज़ आ जाएगी कि आप अपने आप में खुश हैं, पीसफुलनेस में है, कि अगर आपसे कोई बात कर लेता है प्यार से तो वो बहुत अच्छी बात है, और अगर कोई नहीं भी बात करता तो आप दुखी नहीं हो रहे कि हाय ये मेरे से बात नहीं कर रहा। तो इस तरीके की एनर्जी आपकी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है राइपनेस। राइपनेस जो है फर्टिलिटी को दिखाता है। जिस तरीके से जो फल हैं वो एक टाइम पीरियड लेते हैं पकने में, ठीक है, तो उसी तरीके से जो है आप थोड़े पेशेंस वाले पर्सन होंगे, लेकिन इंडिपेंडेंट हैं, अबंडेंस है आपके पास, पैसे की अबंडेंस है, आपकी पर्सनालिटी में एनरिचमेंट है। ऐसा नहीं है कि अगर सिर्फ पैसा पैसा है लेकिन उसके बावजूद जो है आपकी पर्सनालिटी में जो है शैलोनेस है, ऐसा नहीं है। आप मन से भी विशाल है, दिल से भी विशाल हैं। तो आपका जो गिविंग नेचर है, nurturing नेचर है, इसको आपके पर्सन बहुत ज़्यादा एडमायर करेंगे और ये चीज़ जो है वो आपके first impression में ही वो भाप लेंगे कि आप इस तरीके के पर्सन हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड कि आपके पर्सन आपसे की पर्सनालिटी में क्या देखेंगे। तो पहला कार्ड आ रहा है स्ट्रेंथ और नेक्स्ट आ रहा है एम्परर। स्ट्रेंथ जो है वो leo एनर्जी को दिखाता है, तो सन मून और राइजिंग leo एनर्जी हो सकता है। आपके पास एक फिजिकल और मेंटल स्पिरिचुअल बैलेंस है और आप बहुत ही ज़्यादा मेंटली स्ट्रांग पर्सन होंगे। अगर मान लीजिए किसी ने आपको कहा है कुछ भी, एक्स वाई जेड कुछ भी नेगेटिव रिमार्क आपकी तरफ डाला है, तो आप शांत रहकर उसको साइड कर देंगे, ठीक है। आप बेशक उससे बात ना करें, ये आपकी चॉइस है, लेकिन आप उसको बार-बार सोचकर अपने आप को परेशान नहीं करेंगे। वो जो है एक आप दूसरे पर्सन को इस तरीके से समझेंगे कि ये मूर्ख पर्सन है, इसको मालूम ही नहीं है कि किस चीज़ की क्या वर्थ होती है और किस समय क्या बोलना है। सेकंड चीज़, आप अपना प्रॉमिस निभाने में विश्वास रखते होंगे। बहुत ज़्यादा जो है आप अपने प्रोमिसेस को निभाना पसंद करते हैं। इस तरीके के पर्सन नहीं हैं आप कि आपने किसी को प्रॉमिस कर दिया है और आप अपनी ही बात से मुकर जाएं। तो जिस तरीके से वो कहा जाता है कि ज़बान को रखना, तो वो चीज़ जो है आपके पास है, आपकी पर्सनालिटी में है, जिसको आपके पर्सन एडमायर करेंगे और आपके first impression में वो पहचानेंगे भी। नेक्स्ट आ रहा है एम्परर आ रहा है, तो एम्परर जो है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आपके पास इस तरीके की एनर्जी है कि आप कमांडिंग पर्सन है, अथॉरिटी वाले पर्सन है, लीडरशिप क्वालिटी है आपके पास कि आपको मालूम है कि 10 लोगों को अगर सही रास्ता दिखाना है तो किस तरीके से टैकल करना है। वही चीज़ जो मैजिशियन में भी आती है कि आपको साम दाम दंड भेद सभी चीज़ों को करना आता है कि किस समय बातचीत से काम निकालना है, किस समय जो है लड़ाई करना है और किस समय जो है एक कूटनीति को ट्राई करके अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है जिससे आपका फ़ायदा हो सके और एक बड़े पर्सपेक्टिव में लोगों का भी फ़ायदा हो सके। तो इस चीज़ को आपके पर्सन बहुत ज़्यादा एडमायर करेंगे। यहाँ पर ज़ोडिएक साइन देख लेते हैं। यहाँ पे वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो आपका सन सन मून और राइजिंग जो है वो Aries, leo, sagittarius हो सकता है प्रॉपरली। और sagittarius एनर्जी यहाँ पे वैसे भी आई थी, तो प्रोमिनेंट है कि आप sagittarius एनर्जी के पर्सन हो। आपको ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा पसंद हो सकती है, लोगों से इंटरेक्शन करना बहुत ज़्यादा पसंद हो सकता है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो पहला कार्ड ये आया था, आपके पर्सन जो है वो इस तरीके से आपकी तरफ फील करेंगे first impression में ही, और नेक्स्ट ये आया है। यहाँ पर दोनों में ही जो है मैं एक सोल कनेक्शन देख पा रही हूँ कि एक टुगेदरनेस है आप दोनों के बीच में। चलिए देखते हैं कि ये जो मैसेजेस हैं वो क्या कहते हैं। तो पहला आया है romance, क्यूपिड्स एरो स्ट्राइक। तो बहुत ज़्यादा जो है romanticfeelings आप उनके अंदर एक तरीके से भर देंगे। आपने कुछ करना नहीं है लेकिन वो अपने आप से उनके मन में आ जाएगी आपकी तरफ। और नेक्स्ट आ रहा है twin flames, your passion ignites. तो चांसेस हैं कि आप दोनों जो है वो ट्विन फ्लेम्स हो सकते हैं और एक पैशनेट जो डिजायर है वो वहां से स्टार्ट हो जाएगा first impression से ही। चलिए देखते हैं पाइल नंबर वन के लिए कुछ चार्म्स। यहाँ मैं पहले मैं चार्म्स को सेट कर लेती हूँ। यहाँ पे पहला एक चार्म आया है, एक लोटस की पोजीशन में आया है, स्पिरिचुअल कनेक्शन को दिखा रहा है, तो आप दोनों का स्पिरिचुअल कनेक्शन हो सकता है। एक और चार्म आया है जो कि स्पिरिचुअल कनेक्शन को दिखाता है। यहाँ पर दो टूल्स आए हैं, एक एक्स आई है और एक चॉपर आया है। आपसे बहुत ज़्यादा लोग जो है जेलस फील करते हैं आपकी कैपेबिलिटी से, आपकी जो लाइट है, आप इतना ज़्यादा शाइन करते होंगे कि इतने अच्छे हैं, मल्टीटास्कर हैं, जिसकी वजह से लोग आपको जेलस फील करवाते होंगे कि आपका साथ ना देकर या आपको नीचा दिखाने की कोशिश की जाती होगी। लेकिन ऐसे लोगों को, टॉक्सिक लोगों को कट ऑफ कर दीजिए, आप अपनी ज़िंदगी में बहुत अच्छा अपने आप ही कर पाएंगे। नेक्स्ट आ रहा है एक सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का टूल आया है। हो सकता है आप मेडिकल प्रोफेशन से रिलेटेड हो या फिर जो है फॉरेंसिक डिपार्टमेंट से रिलेटेड हो, जहां पर ऑटोप्सी की जाती है। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ये इमेज चूज की है या फिर आपको ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपका first impression आपके future spouse पर किस तरीके का रहने वाला है। आ रहा है king of cups, nine of cups, Ace of cups, water signs आ रहे हैं, knight of swords, air sign है, द लवर्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। बहुत ही ज्यादा रोमांटिक आप होंगे जिसकी वजह से आपके पर्सन आपको एडमायर करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ और cards. Moment to moment, clinging to the past, the fool, exhaustion, last आ रहा है वी आर द वर्ल्ड। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। यहाँ पर ओवरऑल एनर्जी जो है आपकी, आपका first impression आपके पर्सन पे इस तरीके का पड़ेगा कि आप बहुत ज्यादा केयरिंग, लविंग, जेंटल और एक इमोशनल पर्सन है। आप लॉजिकल माइंड भी है आपका, लेकिन आप प्रेफर ज्यादा करते हैं इमोशंस को। आपका सोचने का जो नजरिया है या आ, दुनिया में जिस तरीके की चीजें होती हैं तो उसमें आप एक प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव को पीछे जो है रखते हैं, लेकिन एक इमोशनल पर्सपेक्टिव को ज्यादा रखते होंगे। आप में ह्यूमैनिटी बहुत ज्यादा है, लोगों के प्रति प्रेम भाव है। मैं स्ट्रेंजर्स की तरफ से कह रही हूँ कि अगर जो अनजान लोग भी हैं तो ऐसा नहीं है आपके मन में कि उनका बुरा हो जाए या कुछ ऐसा हो जाए या फिर मुझे क्या करना, मेरा क्या फायदा है। तो आप इस तरीके के पर्सन नहीं है, आपका एक इमोशनल बेस है। हो सकता है कि आपका मून जो है वो cancer एनर्जी में हो, जरूरी नहीं है ये सभी के लिए रेजोनेट करे। हालांकि यहाँ पे जोडियक साइन जो आ रहा है वो वाटर साइन ज्यादा है, तो cancer, pisces, scorpio हो सकते हैं। और यहाँ पर एयर साइन आई है libra, Aquarius और gemini, यहाँ पर प्रोमिनेंट है। तो यहाँ पर पहला ही कार्ड आया है king of cups. King of cups जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आप एक बैलेंस्ड पर्सन है, लेकिन केयरिंग, लविंग, जेंटल पर्सन है। आप प्यार लोगों से करना चाहते हैं और लोगों से प्यार पाना भी चाहते हैं। और यहाँ पर प्यार जो है वो सिर्फ एक रोमांटिक तरीके से नहीं है, यहाँ पर एक ओवरऑल एनर्जी आपकी इस तरीके की है कि अगर आपके पास छोटे बच्चे हैं तो भी जो है आप उनसे बहुत प्यार से बात करना पसंद करेंगे। अरे अगर आ, आ, बड़े बुजुर्ग हैं तो उनसे भी जो है आप रिस्पेक्टफुली प्यार से ही बात करना पसंद करेंगे। एक स्ट्रेंजर भी है तो भी जो है आप उससे बहुत ज़्यादा पोलाइटली प्यार से बात करना पसंद करेंगे। ये आपकी ओवरऑल एनर्जी है। आप किसी के लिए भी जो है गलत नहीं सोचते होंगे, इस चीज़ का impression जो है आपके पर्सन को मिल जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स आया, तो नाइन ऑफ कप्स जो है वो इस तरीके की इंडिपेंडेंट विश फुलफिलमेंट वाली एनर्जी है कि हाँ मैंने भी अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव किया है। तो ऐसा हो सकता है कि आप जब अपने future spouse से मिले तब तक जो है आप अपने कैरियर में या अपने गोल्स में या फिर अपने अगर पढ़ाई भी कर रहे हैं तो उसमें भी जो है एक अच्छा मुकाम आप हासिल कर पाए हो, जिसकी वजह से आपको लगता हो कि मैंने भी कुछ अचीव किया है।
आपका जो माइंडसेट है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता होगा, उसमें पचास चीज़ें चलती होंगी कि मुझे इस तरीके से ये चीज़ करनी है और इस तरीके से आगे बढ़ना है। तो ऐसा नहीं है कि प्रैक्टिकल या लॉजिक माइंड नहीं है, माइंड है, लेकिन इमोशंस जो है वो थोड़े से ओवर पावरिंग यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स आ रहा है, तो एस ऑफ कप्स जो है उसी तरीके की एनर्जी है कि यहाँ पर प्योरिटी, इनोसेंस, डिवाइन love है, एक व्यक्ति के लिए नहीं है, सभी लोगों के लिए है। जैसे मैंने कहा था कि ह्यूमैनिटी, अगर आपसे बात करें तो आपके मन में जो है पूरे विश्व के लिए प्यार होगा, कि ऐसा नहीं है कि मान लीजिए किसी एक्स वाई जेड कंट्री में कुछ गलत हो रहा है तो आपको जो है अंदर से फील होगा कि वहाँ पर ये जो है वॉर नहीं होनी चाहिए, ठीक है, मैं नाम नहीं लूँगी, वहाँ पे वॉर नहीं होनी चाहिए या इस तरीके की चीज़ नहीं होनी चाहिए, आपको वो अंदर तक जो है एक तरीके से इफेक्ट करता होगा। तो आपका नेचर जो है वो इस तरीके का होगा। आप इसमें बिलीव करते होंगे कि अच्छे से रहो, मतलब सुखी से रहो, शांति से रहें सभी और शांति से रहने दो। तो उस तरीके की चीज़ जो है आपके पर्सन का impression जो है आप उन पे पड़ेगा आपका। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है, तो नाइट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो इस तरीके की एनर्जी है, इमोशनल होने के बावजूद आप अपने ऑब्स्टिकल्स को पार करना बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। आपने एक फोकस बनाया है, गोल बनाया है कि मुझे जो है ये चीज़ अचीव करनी है, चाहे छः महीने में हो, एक साल में हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपके लिए क्या इम्पोर्टेंट है आप उसकी तरफ जाना पसंद करते होंगे। आपको कोई रोकना भी चाहेगा तब भी जो है आप नहीं रुकने वाले पर्सन होंगे। इसीलिए मैंने कहा कि यहाँ पर थोड़ी ओवरवेलमिंग वाली जो है आ, नेचर आ रहा है कि अगर आप आपने ये सोच लिया है कि मुझे छः महीने में मान लीजिए इस गोल को या इस प्रोजेक्ट को ख़त्म करना है, तो आप उसके लिए दिन रात करने को तैयार हैं। आपका ये नेचर नहीं होगा कि थोड़े से लेज़ी हो जाएं या फिर जो है माइंड एक्टिवली काम ना करे या मेरा काम कोई और कर दे। आप इस तरीके के पर्सन नहीं हैं, आप अपना काम करना पसंद करते हैं। आप अपने जो ऑब्स्टिकल्स हैं, चैलेंजेस हैं, उनको अच्छी तरीके से फेस करके आगे बढ़ना पसंद करते होंगे। इस चीज़ को आपके पर्सन एडमायर करेंगे और वो जो है impression में भी आपके आएगा। नेक्स्ट आ रहा है लवर्स आ रहा है। लवर्स जो है जेमिनाई एनर्जी को दिखाता है, तो आपके पास एक nurturing पावर भी है और एक पैशनेट एनर्जी भी है, दोनों का एमलगेशन है, दोनों का प्रॉपर बैलेंस है यहाँ पर कि आपके पास जो है वो एक पैशनेट फ्लर्टी एनर्जी भी है कि आप आ, एक लोगों के अंदर जो है एक सिडक्शन, हालांकि यहाँ पर जो है नेगेटिव तरीके से सेडक्शन या 18 प्लस सेडक्शन की मैं बात नहीं कर रही हूँ, आपका पैशन इस तरीके का है, आपका कैरेक्टर इस तरीके का है कि आपकी बॉडी लैंग्वेज में वो सेक्सीनेस दिखती होगी आपके पर्सन को। आपके अंदर ही है ये, आपको कुछ भी स्पेशल नहीं करना पड़ता होगा, आप नेचुरली इस तरीके के हैं। और एक nurturing साइड भी है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, लेकिन nurturing साइड भी है, तो लोगों के प्रति आप जेंटल ही होंगे।
मेजॉरिटी ऑफ पीपल के लिए जो है आप जेंटल होंगे। अगर किसी से आपकी अनबन हो गई है अलग बात है, लेकिन सभी लोगों का आप अच्छा ही चाहते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है मोमेंट टू मोमेंट, 2 नंबर आया है। वेल्थ को जो है आप बहुत ज़्यादा सीरियसली लेते होंगे। मनी, इन्वेस्टमेंट, ये जो चीज़ें हैं वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट होगी और आप उसको अचीव करने के लिए स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना पसंद करते होंगे। आपके पास पेशेंस है, बैलेंस है, आप किसी के भी बहकावे में नहीं आने वाले हैं कि आ, 10 दिन में जो है पैसा डबल हो जाएगा, इस तरीके की स्कीम्स पे आप पैसे लगाने वाले पर्सन नहीं है। आप पेशेंस के साथ अपने ऊपर काम करने में इन, आ, विश्वास रखते होंगे और अगर आपको पैसा इन्वेस्ट भी करना है तो आप लीगल तरीके से जाना पसंद करते होंगे और इस तरीके का आपका माइंडसेट है। नेक्स्ट आ रहा है क्लिंगिंग टू द पास्ट। ये जो एनर्जी है ये थोड़ी सी जो है नेगेटिव तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन थोड़ी सी एंजाइटी वाली है, क्योंकि आपके पास्ट में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है। अब वो हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो ब्रेकअप ही हो, कोई गॉसिप हो सकती है, कोई वर्क एनवायरनमेंट में किसी ने आपको परेशान किया हो, बेफालतू की बातें हैं, नेबर्स हो सकते हैं, रिलेटिव हो सकते हैं, स्कूल मेट्स हो सकते हैं, क्लासमेट्स हो सकते हैं, किसी भी व्यक्ति ने जो है आपको डाउनग्रेड करने की कोशिश की है या नीचा दिखाने की कोशिश की है, सिर्फ इसलिए नहीं कि आप में कोई खराबी है, इसलिए कि वो आपकी लाइट को या आपकी जो शाइन है, जो चमक है, उसको वो देखना नहीं चाहते हैं, आपसे वो जेलेसी करते हैं। ये चीज़ जो है आपके पर्सन को first impression में पता चल जाएगी कि आपके मन में जो है उन लोगों के प्रति एक नेगेटिव भावना है। आप किसी का बुरा नहीं चाहते होंगे, आपका इस तरीके का नेचर है, लेकिन उन लोगों के प्रति आपके मन में थोड़ी सी घृणा होगी, जिसकी वजह से उनको लगेगा कि इस पर्सन का दिल दुखाया गया है और जानबूझकर दुखाया गया है, जिसमें इस पर्सन की कोई गलती नहीं रही होगी, आप इनोसेंट रहे होंगे, उसके बावजूद जो है लोगों ने जैसे चिक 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 चू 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 करते रहते हैं लोग कि गॉसिप करते रहते हैं और ऐसी चीज़ों की गॉसिप करते हैं जो सच्चाई में एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं, ठीक है। तो उस चीज़ को जो है आप बहुत ज़्यादा जो है अपनी ज़िंदगी से निकाल चुके हैं, लेकिन एक माइंड में कहीं ना कहीं ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट जो है वो अभी भी एग्जिस्ट करती है। नेक्स्ट आ रहा है तो फूल का कार्ड आया। फूल जो है वो एक रिस्क टेकर है, आपको मालूम है किस तरीके से अपने ज़िंदगी में एक डिसीजन लेना है, आगे बढ़ना है, और इस चीज़ को आप बहुत बखूबी निभा पाते होंगे। आपको अपने ऊपर विश्वास है, अपने जैसे कह सकते हैं कि यूनिवर्स पे विश्वास है कि आप जहां पर भी लैंड करेंगे सही तरीके से लैंड करेंगे और आपको कभी भी कोई भी जो है ईश्वर कह सकते हैं कि चोट नहीं पहुंचाएंगे आपको, जो भी होगा वो आपके भले के लिए ही होगा। तो इस तरीके की एनर्जी आ रही है, आपका इस तरीके का विश्वास है अपने ऊपर भी और डिवाइन के ऊपर भी। नेक्स्ट आ रहा है एग्जॉशन आ रहा है, नाइन ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी आ रही है। तो जो ये क्लिंगिंग टू द पास्ट वाली एनर्जी है जो कि गॉसिप से रिलेटेड हो सकती है, किसी वजह से नेगेटिव सिचुएशन बनी होगी या सिचुएशनशिप बनी होगी, उसकी वजह से आपको थोड़ी एंजाइटी रहती है। आप उन लोगों की शक्ल नहीं देखना चाहते होंगे, काफ़ी हद तक ठीक भी है, लेकिन उस चीज़ की जो एंजाइटी है, जो एक नेगेटिव रिजेंटमेंट है, उसको आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कई बारी परेशान कर लेते होंगे। आपको ऐसा लगता होगा मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ या उन्होंने ऐसा क्यों किया। आप में कोई खराबी नहीं है, उनमें खराबी तो नहीं मैं कहूँगी, लेकिन कह सकते हैं कि उस समय जो है वो अपने एक ईगो में या कह सकते हैं कि एक जेलसी वाली जो नेचर होती है ह्यूमन की, उसकी वजह से जो है आपके साथ ये हुआ होगा और आपको इस चीज़ को जो है रिलीज़ कर देने की ज़रूरत है। वो अपना कर्मा खुद ही भुगत लेंगे, आपको जो है उस चीज़ को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और आपके पर्सन के ऊपर जो है, जो आपको first impression पड़ेगा कि थोड़े से आप एंजाइटी फील करते हैं और आपको भी वो यही एडवाइस देंगे कि वो जो है अपना कर्मा खुद ही भुगत लेंगे। तो इस चीज़ को जो है आपको अपने मन में लेकर आना है। आपके पास बहुत ज़्यादा अच्छी एनर्जी है, आप ज़िंदगी में जो भी चाहते हैं वो सब कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आप प्यारे पर्सन हैं। तो उस चीज़ को जो है अपनी गुडनेस को उन चंद लोगों के लिए जो है अपनी चीज़ों को ख़राब नहीं करना है, अपने मन को ख़राब नहीं करना है। नेक्स्ट आ रहा है वी आर द वर्ल्ड. तो वी आर द वर्ल्ड वही चीज़ है कि आप वर्ल्ड घूमना चाहते होंगे, ह्यूमैनिटी में बिलीव करते होंगे, आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते होंगे या इन्फ्लुएंसर बनना चाहते होंगे, या फिर जो है आप इंटरनेट से रिलेटेड कोई काम करना चाहते होंगे किसी सॉफ्टवेयर में या कोई भी प्रोग्रामिंग वाली चीज़ हो, ठीक है। या फिर ये भी हो सकता है कि अगर आपको ट्रैवलिंग पसंद है तो आप जो है डिफरेंट कंट्रीज में जाकर डिफरेंट कल्चर्स को जो है एक्सप्लोर करना चाहते होंगे। तो इस चीज़ को जो है आपके पर्सन जो है पहले ही पहचान लेंगे। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड। पहला आ रहा है एम्प्रेस और नेक्स्ट आ रहा है मून। एम्प्रेस जो आ रहा है वो एम्प्रेस इस तरीके की एनर्जी है कि आप बहुत ज़्यादा nurturing है। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि आप चाहे मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आपके मन में किसी के लिए भी दुर्भावना नहीं है, किसी के लिए भी गलत भावना नहीं है। आप लोगों को एक्सेप्ट करना चाहते हैं और लोगों से जो है प्रेम के थ्रू या कह सकते हैं एक हम्बलनेस के थ्रू, पीसफुलनेस के थ्रू जो है अपने love को स्प्रेड भी करना चाहते हैं। अब बस इसमें यही है कि आप थोड़ी सी बाउंड्री को रखें कि कई सभी लोग जो हैं वो इस लायक नहीं होते कि उनसे जो है हार्मनी में रहा जाए। ज़्यादातर लोग जो हैं आजकल जेलसी ही क्रिएट करना चाह रहे हैं या फिर जो है नेगेटिव एक माइंडसेट में ही रहते हैं कि आपके पास हो गया है मेरे पास क्यों नहीं हुआ है, वो हमेशा कंपैरिजन में ही लगे रहते हैं। तो उसकी वजह से आप अपना जो Positive आउटलुक है या जो नेचर है, माइंडसेट है, उसको जो है चेंज मत कीजिए। आप अपने ऊपर जो है काम कीजिए, जो सही लोग हैं उनको रखिए और जो सही लोग नहीं हैं उनको कट ऑफ कर दीजिए। नेक्स्ट आ रहा है मून आ रहा है, तो आपका मूड स्विंग्स हो सकते हैं बहुत ज़्यादा, जो है आप मूडी पर्सन होंगे। सुबह जो है बहुत अच्छा मूड था, शाम तक जो है ख़राब हो गया। अब वो किसी भी रीज़न से हो सकता है, लेकिन आप थोड़े से जो है मूडी पर्सन हो सकते हैं, आप pisces एनर्जी के हो सकते हैं। अगर आप जो है, अगर आपको इसमें विश्वास हो तो आप एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट के थ्रू जो है किसी भी जो है एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर से मोती पहन सकते हैं अपने हाथों में अंगूठी के थ्रू, आप अगर चाहते हैं तो। क्योंकि यहाँ पर जो है आपका जो इस तरीके का नेचर है कि आप थोड़े से मूड स्विंग्स आपको ज़्यादा होते होंगे, सुबह अच्छा है शाम तक ख़राब हो गया है मूड, और बहुत ज़्यादा आप एक मून से रूल हो सकते हैं कि आपका जो बर्थ डेट हो वो टू हो सकती है, इलेवन हो सकती है, ट्वेंटी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे बर्थ नंबर जो है वो टू आ रहा है, तो वो जो है मून से गवर्न्ड होते हैं। बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होती होगी आपके मन में, आप सराउंडिंग से बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते होंगे, तो आपको जो है अगर चाहें तो आप एक जो है मोती धारण कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो आपके पर्सन की तरफ से ये आए थे दोनों कार्ड्स love लाइफ के थ्रू। तो यहाँ पर मुझे पीसफुलनेस दिख रही है, यहाँ पे मुझे डव दिख रहा है, और यहाँ पर भी जो हार्ट है वो बहुत ज़्यादा केयर फ्री फ्री स्पिरिटेड में है। तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कहते हैं ये cards. You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life. Through turmoil, a blessing will soon be revealed. तो जो वो पास्ट में चीज़ें हुई हैं, जो भी नेगेटिव सिचुएशन रही होगी, वो आपके अच्छे के लिए हुई है और ये चीज़ जो है वो एक ब्लेसिंग में टर्न अप हो जाएगी। तो आपको उसकी तरफ दिमाग नहीं लगाना है कि उन्होंने ये किया है, उन्होंने जो किया है वो एक तरीके से अपने ही आ, पैर पे कुल्हाड़ी मारी है। इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है कि जब आप ग्रोथ कर लेंगे, आप एक अच्छे मुकाम पे पहुँच जाएँगे, तो वो जो है आपको मिस मिस करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है criticising one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. तो आपको लोगों को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है और आपके पर्सन भी जो है आपको एज इट इज़ एक्सेप्ट करेंगे, तब जो है आप दोनों का रिलेशनशिप जो है वो मैजिकली ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। चलिए देखते हैं पाइल नंबर टू, इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। मैं चार्म्स को सेट कर लेती हूँ।
तो यहाँ पर पहला चार्म है, एक स्टार फिश आई है। स्टार फिश जो है हीलिंग एनर्जी को दिखाती है, तो वो जो नेगेटिव चीजें हुई हैं आपके साथ उसको आपको हील करना है, अपने आप ही हील होगा वो समय के अनुसार। और Aquarius एनर्जी आ रही है तो सन मून और राइजिंग भी Aquarius हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक फॉक आई है, तो फॉक जो है वो आ, बच्चों को दिखाती है, या फिर जो है ये कह सकते हैं कि आप फूडी हो सकते हैं। अगर आपको फूड का बहुत ज़्यादा शौक है तो आप थोड़ी सी उसे मॉडरेशन में रखें। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे क्रेन आई है, तो एक pisces एनर्जी है, यहाँ पे मून भी आया था तो pisces एनर्जी हो सकती है, सन मून और राइजिंग। नेक्स्ट आ रहा है एक पगमार्क आया है, एक टाइगर का पगमार्क आया है, तो आप अपनी जर्नी पर जो है वो चल चुके हैं, शुरुआत आपने कर दी है, तो आप और ज़्यादा जो है उसको एनहेंस कर रहे हैं, उससे बहुत ज़्यादा चीज़ें लर्न कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपके पर्सन के ऊपर ये impression पड़ेगा कि आप बहुत ज़्यादा वाइज पर्सन हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक जीसस का क्रॉस आया है, तो वो चीज़ जो है वो आपको ये दिखा रही है कि आप प्रोटेक्टेड हैं, आपको ईश्वर हमेशा प्रोटेक्ट करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है एक चॉपर आया है, वही चीज़ है कि वो जो नेगेटिव एनर्जी है जो आपके दिमाग में अभी है, या कह सकते हैं कि चिप ऑन द शोल्डर है, उस चीज़ को कट ऑफ करने की ज़रूरत है। वो लोग आपको डिजर्व करते ही नहीं है और आपके पर्सन भी जो है आपसे यही चीज़ कहेंगे। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.